हेलो फ्रेंड्स वेलकम टुमाई हीटुप चैनल इस्टार गौरब एजिकसन दोस्तों आज मैं आपके लिए एक और लेखक परचे बहुत ज्यादा इंपोरेंट है इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखना इसलिए आज वीडियो को आप पूरा देखना आंतिसक देखना बिल्कुल भी किम्मत करना और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक जुरू करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं ऐसी आपके लिए वीडियो ल अंतक देखें आएए स्टार्ट करते हैं देख इनकी रचना है कुमकुम कलास हम तो बावल तेरे बाग की चडिया और चत्र चडिया ठीक है क्या-क्या इनकी रचना कुमकुम कलास हम तो बावल तेरे बाग की चडिया और चत्र चडिया ठीक है तीन रचना मैंने आपको इ तो पंडित राम नारायन उपाध्या जी की भासा कैसी यह सरल और खड़ी बोली है कैसी यह सरल और खड़ी बोली है इनकी भासा लोक भासा है इनकी भासा कैसी यह लोक भासा है ठीक है इनके बोलचाल के सब्दों का प्रयोग भासा को मधुरता देता है यानि इस तरीका से बोलते हैं कि इनकी बहसा आए मधुरबों जाती है इस प्रकार से बोलते हैं तो इनकी बहसा कोी कि देता है मधुरता देता है इनके अधेक्तर बाग के छोटे हुआ विचार पूड़हे हैं यानि इन्होंने जितने भी बाग के लिखे हैं और विचार पूड़े हैं ठीक है यानि विचार करने वाले सोच विचार करने वाले ठीक है इन्होंने बेंगात्मक निमंदों में बेंगात्मक क्या होती है तो बेंगात्मक होती जिनमें चिटो को ले आती है यानि कोई हसी की बात आए उसे वेंगात्मक सेली कहते है अब देखो इन्होंने वेंगात्मक निमंदों में वेंगात्मक सेली को अपनाया है और संसमरणों में इन्होंने वेंगात्मक सेली को अपनाया है ठीक है इन्होंने अपनी बात को प्रभाव साली बनाने के लिए सूत्रात्मक सेली को को भी अपनाया है इन्होंने सूत्रात्मक सब्सक्राइब को अपनाया है इन्होंने अपनी बात या बोली को प्रभावसाली बनाने के लिए राम नारायन उपाध्याए एक अच्छी निवंदकार और लोक साहित्यकार की नाम से जाने जाती है पंडित राम नायरान पाद्याय एक अच्छे निवंदकार और लोक साहित्यकार की नाम से जाने जाते हैं इसलिए हिंदी गद साहित सदेव इनकारेडी रहेगा इसलिए हिंदी गद साहित सदेव इनकारेडी रहेगा दोस्तों रहें जिससे आपके दूस्त भी अग्जा में अच्छे अच्छे अंग ला सकें तो धन्वाद दूस्तों टेक क्यार वाई वाई